ये घटना है 20 जनवरी 2024 की, राजस्थान प्रदेश का एक जिला पड़ता है उदयपुर। वहाँ पर एक व्यक्ति पुलिस को कॉल करता है, कॉल करके कहता है, हेलो, मैं आपका दोस्त बात कर रहा हूँ। पुलिस पूछती है कि ठीक है, क्या बात है बताइए। तभी वो कहता है कि आप जो है प्रताप नगर थाना क्षेत्र के भीतर एक मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के पास सुनर जयंती द्वार है, वहाँ पर एक व्यक्ति खड़ा है, आप जाकर के उस व्यक्ति से बातचीत करो, देखो उसे, दरअसल उसके पास एक अवैध हथियार है। पुलिस ने इस खबर को काफी गंभीरता से लेता है और पुलिस वहाँ पहुँचती है, पहुंचकर वहाँ देखती है कि ठीक है, एक व्यक्ति सचमुच वहाँ पे खड़ा होता है। उस व्यक्ति से पुलिस बातचीत करती है। पुलिस पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या है? व्यक्ति कहता है जी मेरा नाम तो राहुल राज चतुर्वेदी है और मैं हनुमान मंदिर का पुजारी हूँ। जैसे ही पुलिस ये बात सुनती है तो पुलिस को काफी आश्चर्य होता है कि कहीं किसी ने मजाक तो नहीं किया, मस्खरी तो नहीं की, लेकिन सूचना था तो पुलिस ये सूचना इस खबर को गंभीरता से ले ही रही थी कि उस व्यक्ति की जैसी ही तलाशी ले रही थी पुलिस तो सचमुच एक पिस्टल उससे मिल जाती है। अब पुलिस के लिए ये बहुत ही पसुपेश पड़ने वाली स्थिति हो जाती है। पुलिस उसको पकड़ के सीधे थाने चली आती है। थाने जैसे लेकर के आती है, एक बार फिर से कॉल आता है, फिर से उससे पूछा जाता है कि जरा महाराज जी से एक बात आप जरूर पूछना कि इनकी एक गर्लफ्रेंड है, आजकल वो दिखाई नहीं पड़ती है, आखिर वो कहाँ गई। जैसे पुलिस ने ये बात सुनी, पुलिस ने पहली सूचना को काफी गंभीरता से लिया था, बात बिल्कुल सही निकला। अब गर्लफ्रेंड के बारे में जब पूछा जाता है तो पुजारी जी इधर उधर देखना शुरू करते हैं, इधर उधर की बातें करते हैं। दरअसल जो सच्चाई सामने आती है तो उस सच्चाई को सुनने के बाद पूरे राजस्थान राज्य के भीतर जहां जहां ये खबरें फैलती है और इस बात की खबर जब सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के माध्यम से अन्य लोग जानते हैं तो ये सुनकर जानकर हैरान हो जाते हैं कि पुजारी इतना बड़ा कांड कैसे कर सकता है। आज कहानी उसी हनुमान मंदिर के पुजारी की गर्लफ्रेंड का है जो कई साल पहले गायब हुई थी और जब गायब होने के बाद मिलती है, जिस हाल में मिलती है, लोगों को बिल्कुल यकीन ही नहीं हो रहा था। नमस्कार, मेरा नाम जितेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Study Safar Tak। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको बता रहा हूँ, दरअसल ये घटना होती है राजस्थान प्रदेश का एक जिला होता है उदयपुर, और उदयपुर का ही एक इलाका पड़ता है दिल्ली गेट, वहां पर एक हनुमान मंदिर है। और हम आपसे बात कर रहे हैं, शिवरात्रि का पर्व होता है उनतीस जुलाई 2019 को। वहां पर पुजारी जी जैसे मंदिर से बाहर निकलते हैं तभी एक महिला जिसकी उम्र करीब करीब 25 वर्ष के आसपास रही होगी, उस महिला के साथ दो लड़का होता है। जैसे ही उस महिला ने पुजारी जी की तरफ देखती है तो पुजारी जी की तरफ देखने के बाद महिला के आंख में आंसू होते हैं और रो रही थी। पुजारी जी ने पूछा कि बेटा तुम क्यों रो रहे हो, क्या दिक्कत है, तुम्हें क्या परेशानी है, हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं। और रोते हुए महिला कहती है कि पुजारी जी हमारे दोनों बालकों में अब पिछले दो दिनों से हम तीनों ने कुछ नहीं खाया, मुझे कुछ अगर खाने को मिल जाएगा तो इस पेट की जो आग है वो शांत हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। जैसे पुजारी ने ये बात सुना, उस महिला को बात सुनी तब कुछ मिठाइयाँ, कुछ खाने के सामान पुजारी मंदिर के अंदर से ला करके उस महिला को दे देते हैं। जैसे इस महिला के हाथ में वो खाने का सामान दिया जाता है, उसके बच्चे को हाथ में दिया जाता है, तो बच्चे ऐसे उसको खा रहे थे जैसे इससे पहले उन्होंने कभी ऐसा कुछ सामान खाया ही नहीं हो। दरअसल वो सचमुच काफी भूखे होते हैं। महिला ने और बच्चे ने रोते रोते वो खाना को खाते हैं और खाना खाने के बाद पुजारी जी उससे पूछते हैं कि तुम्हारा नाम क्या है, तुम कहाँ से आई हो, यहाँ कैसे पहुंची? तो वो कहते हैं कि झारोल के पास धान मंडी है, वहाँ के रहने वाले हैं, मेरे बच्चे हैं और मेरे पति से थोड़ा विवाद हुआ, इसलिए गुस्से से घर से बाहर हम लोग निकल आए, अब कहाँ जाए ये समझ नहीं आ रहा, इसीलिए मैं सीधा मंदिर के इस द्वार पे आकर के बैठ गई थी। पुजारी जी ने कहा तुम परेशान मत हो, तुमको मैं आसरा दूंगा। पुजारी जी उस, उसको अपने साथ लेकर के पहुंच जाते हैं उदयपुर से राजस्व मंदिर, ये करीब 60 किलोमीटर दूर होता है। एक घंटे के आसपास का ये पूरा दूरी तय करने के बाद वो जो है किराए के मकान में उस महिला को लेके जाते हैं। उस रात तो महिला वहां रुकती है। रात रुकने के बाद महिला इत्मीनान से वहां से फिर से चली जाती है। जाने के बाद कुछ समय फिर बीतता है, वो महिला जो है अपने घर में तो उसको विवाद रहता ही था, तो कभी कभी वो जब उसका मन करता था तो पुजारी जी के पास वो आ जाया करती थी और देखते ही देखते पुजारी जी से उस महिला की कब नजदीकियां बढ़ जाती है उस महिला को कभी पता ही नहीं चलता। पुजारी जी को भी कभी उस महिला से इतना नजदीकी कैसे हुआ और कहते हैं लगाव हो गया, प्यार हो गया। तो ये महिला का जब पति से विवाद रहता है तो पति से तलाक ले लिया ये महिला और ये अपनी इच्छा से तलाक दे दिया पति ने और कहा ये दोनों बालक है वो मेरे साथ रहेंगे, तुम्हारी अपनी मर्जी है, तुम जहां जाना चाहो तुम जा सकती हो, हमें कोई ऐतराज नहीं। इस महिला का अपने परिवार से कोई नाता नहीं था, कोई रिश्ता नहीं होता, क्योंकि वो परिवार से काफी दूर जा चुकी थी। बड़ी बहन कभी कभार उसको कॉल कर लिया करती थी, बातचीत कर लिया करती थी। बड़ी बहन ने पूछा कि तलाक के बाद तुम कहाँ रह रहे हो, तुम्हारी तुम क्या तुम्हें बच्चे की याद नहीं आती है? तो ये महिला जो भानुप्रिया नाम होती है इस महिला के, तो कहते हैं ज्यादा तुम जासूसी करने की तुम्हें जरूरत नहीं है, मैं कहाँ जाती हूँ, किससे मिलती हूँ, क्या करती हूँ, तुम्हें इस बारे में जानने की कोई जरूरत नहीं, तुम्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं, तुम अपने काम करो, हमें हम अपने जीवन में खुश रहने दो। जब भानुप्रिया ने अपनी बड़ी बहन से इस तरह की बातें करती है तो बड़ी बहन ने अब बातचीत करना बहन से बिल्कुल पूरी तरह से बंद कर देती है। अब ये जाके पुजारी जी यानी राहुल राज चतुर्वेदी के साथ राजस्व वन में ये रहने लगती है लिव इन रिलेशनशिप में। सब कुछ जीवन में ठीक ठाक चल रहा होता है, जैसे कि कुछ है ही नहीं, कुछ हुआ ही नहीं है। जीवन बहुत खूबसूरत जीवन होता है। जैसे जैसे समय आगे बीत रहा था, जैसे जैसे प्यार की परवान आगे चढ़ रहे थे, जैसे जैसे नज़दीकियां आगे बढ़ रही थी, समय के साथ साथ ये दूरियां भी धीरे धीरे फिर बढ़ने लगती है। दूरियां कुछ इस तरीके से बढ़ने लगती है कि 11 मई 2020 की रात के ये घटना होती है। इस दोनों के बीच कुछ कहासुनी होती है। कहासुनी होने के बाद भानुप्रिया जो महिला जो होती है और पुजारी जो होते हैं राहुल राज चतुर्वेदी, दोनों के बीच में हाथापाई की नौबत आ जाती है। और जैसे इस पुजारी को एक थप्पड़ मारा जाता है तो पुजारी को काफी गुस्सा आता है। उसने इस महिला का ग्रेबान पकड़ लेता है। ग्रेबान पकड़ने के बाद कुछ इस तरीके से गला को दबाया कि पता ही नहीं चला कि कब उस महिला की प्राण बाहर निकल चुके हैं, वो मर चुकी है। उस मृत शरीर को लेकर अब पुजारी इतना परेशान हो जाता है कि अब वो करे तो क्या करे, समझ में ही नहीं आता। तो उसने रात, पूरी रात ऐसे ही बीत जाती है, यानी 12 मई 2020 आ जाता है और सुबह के करीब चार बज रहे होते हैं और रात भर जब ये हत्या होती पुजारी के हाथों से सुबह के चार बजे तक हज़ारों दिमाग में, उस पुजारी के दिमाग में आइडिया आता है कि इस महिला की लाश को कहाँ ठिकाने लगाए, कैसे लगाए, क्या करना है, क्या नहीं करना है, हज़ारों बार वो सोचते हैं। तब दिन निकल आता है, कुछ डर भी लग रहा होता है राहुल चतुर्वेदी को। और लॉकडाउन का समय होता है, पुलिस का पहरा लगातार बढ़ रहा था, घर से बाहर कोई अगर दिख भी रहा था तो पुलिस किसी को घर से बाहर जाने नहीं देना चाह रही थी। और मोहल्ले के पूरे मोहल्ले में बैरिकेटिंग कर दिया जाता था, अगर कोई बाहर निकलने का कोशिश करेगा तो ये ठीक नहीं होगा। तो ये कुल मिलाकर के ये पुजारी परेशान हो जाता है। घर में एक ड्रम रखा होता है, जब सुबह होती है तो इस महिला की लाश को उस ड्रम में रख देता है और रखने के बाद उस पूरे ड्रम के भीतर वो महिला की लाश होती है। पूरी जब रात बीत जाती है, अब यानी तेरह मई 2020 का दिन आ चुका था। पुजारी सोचता है कि आखिरकार इस लाश का करूँ तो क्या करूँ, अगर लाश घर में रहेगी तो सड़ेगी और बदबू आएगी तो आसपास के लोगों को पता चल जाएगी या पुलिस आएगी और पकड़े जाएँगे। तभी वो परेशान होते हैं और वहाँ से वो बाजार चले जाते हैं। वहाँ से सीमेंट के कट्टे लेकर के आते हैं। सीमेंट के जब वो कट्टे घर लेकर के आते हैं तो उसको फिर वो घोलते हैं। घोलने के बाद उसी ड्रम के भीतर वो उसको डालना शुरू करते हैं। यानी जब तक वो ड्रम पूरी तरीके से भर नहीं जाता तब तक वो महिला यानी पूरी तरीके से उस सीमेंट के अथी में पैक नहीं हो जाती तब तक वो सीमेंट डालते रहते हैं। और सीमेंट डालने के बाद आराम से इत्मीनान से वो सो जाते हैं और राहत की सांस लेते हैं और सोचते हैं कि अब शायद कभी भी इस बात की खुलासा नहीं हो पाएगा और कभी भी इसके अंदर जो राज है इस ड्रम के भीतर वो कभी बाहर ही नहीं निकलेगा। जैसा वो सोच रहे थे ठीक वैसा ही होता है। कब महीने दर महीने बीतने लगते हैं पता ही नहीं चलता है। और जब महीने दर महीने बीतने लगते हैं तो अपने काम में व्यस्त होते हैं, मंदिर के भीतर जाते थे, पूजा अर्चना कराते थे, वापस जब अपने उसका मन होता था तो वापस घर आते थे, घर आकर के रुक जाते थे। करीब दो वर्ष इस तरह से बीत जाते हैं। जून 2022 का ये घटना होती है। एक दिन घर के अंदर से दुर्गंध आती है आती है वो खुद भी नहीं समझ पाते हैं कि घर के भीतर जो दुर्गंध आती है इस दुर्गंध का आखिर करे तो फिर क्या करे। जैसे घर के भीतर दुर्गंध आती है वो फिर सोचने पे थोड़ा मजबूर हो जाते हैं कि अब हम करें तो फिर क्या करें। तभी मकान मालिक जो होता है उनका सत्यनारायण वो सीधा घर के भीतर आते हैं। घर के आने के भीतर कहता है कि महाराज जी आपके घर के भीतर से बहुत ज्यादा बदबू आ रही है, दुर्गंध आ रही है, आखिरकार बात क्या है समझ में नहीं आता। कई दिन से कहने का कुछ सोच रहा था, लेकिन जब आप घर में कम होते हैं तो आखिरकार हम करें भी तो क्या करें। वो कहते हैं ठीक है महाराज जी, ठीक है, कहता है महाराज जी कहते हैं ठीक है हम देखते हैं, देखने के बाद बताऊंगा। आप घर के भीतर चारों तरफ घूमते फिरते हैं और देखते हैं, उस दुर्गंध को ढूंढने की प्रयास करते हैं। पुजारी खुद जानते हैं कि दुर्गंध आ कहाँ से रही है। अब दरअसल दुर्गंध ड्रम से आ रही थी, ड्रम से कुछ सुराग हो चुका था, उस सुराग से कुछ रिसाव हो रहा था और उस रिसाव के भीतर जो पानी में से जो दुर्गंध आ रही थी रिसाव के कारण, तो फिर कहते हैं मकान मालिक सत्यनारायण जी, आपसे कुछ हम बताना चाहते हैं। दरअसल पूरी कहानी वो बताते हैं, भानुप्रिया नाम की महिला से कैसे उनके जीवन में आई, कैसे नजदीकी बढ़ी और कैसे उसकी हत्या हो गई। हत्या करने के बाद वो कैसे ड्रम के भीतर उसके शव को रख दिया और वो ड्रम आराम से चूने लगता है, उससे पानी निकलने लगता है, जिससे बेइंतहा दुर्गंध आती है। तभी सत्यनारायण ने कहा कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। महाराज जी, आपकी परेशानी हमारी परेशानी, चलो मिल करके इसकी निदान करते हैं। निदान करने की वजह से उस ड्रम को जलाना शुरू किया। जैसे वो ड्रम जलने लगता है, ड्रम जलने के बाद जो है उसके भीतर जो मिट्टी का या फिर सीमेंट का जो एक बहुत बड़ा ढेला चट्टान सो बना होता है, उसको तोड़ना शुरू करते हैं और उसको तोड़ते रहते हैं, नहीं उसका चूरा चूरा कर देते हैं, पूरा टुकड़ा टुकड़ा। जब तक वो टुकड़ा करते हैं, जब तक पूरा नष्ट नहीं करते, उसको भरते हैं। और और बराडा एक जगह है, बराडा में एक बनास नदी पड़ती है, बनास नदी में उसे आराम से बहा देते हैं। यानी अब उस महिला का जो कुछ भी अंश होता है, शरीर का जो भी कण होता है, जो कुछ भी सबूत होता है, पूरी तरीके से नदी के अंदर बह जाता है। अब कोई डर, कोई खौफ, कोई पुलिस कुछ भी नहीं होता, कोई भी सवाल नहीं होता, वो आराम से जीवन में मशगूल हो जाते हैं। लेकिन कहते हैं कि घटना को कितने भी शातिर तरीके से क्यों नहीं घटना का अंजाम दिया जाए, लेकिन घटना कभी छुपती नहीं, क्राइम कभी छुपती नहीं है। ऐसा ही एक सोनगार गेट के ऊपर खड़े हुए थे, किसी मुखबिर ने फोन किया कि इस पुजारी के पास अवैध हथियार है। अवैध हथियार के बारे में जब पूछा गया तो कहा करीब पाँच साल पहले कोई व्यक्ति उनको ये पिस्टल दे करके गया था। उस व्यक्ति का नाम क्या होता है उसको वो जानते पहचानते भी नहीं है और उस पिस्टल को आज तक वो रखे हुए हैं। बस उनका जब मन करता था तो उस पिस्टल को लगा करके घूमने लगते थे। उससे सब किसी का नुकसान पहुंचाने का उनका इरादा नहीं था। जैसे उस महिला के बारे में पूछा गया तो वो सक पकाने लगते हैं, थर्रा जाते हैं, कभी दीवार देखते, कभी जमीन, कभी आसमान, मतलब इधर उधर पूरा देखा करते थे। तो पुलिस जब सख्ती से पूछताछ करती है तो राहुल राज ने जो सच बताया तो पुलिस वो सच सुन करके भौचक्के रह जाता है। करीब चार साल पहले उस महिला की हत्या होती है और इस चार साल बाद इस हत्या घटना का घटना जो घटनाक्रम होता है उसका खुलासा होता है। और इस खुलासे की, जैसे ही खुलासे की बात अखबार, सोशल मीडिया, टेलीविजन के माध्यम से लोगों को पता चलता है तो लोगों को विश्वास ही नहीं होता है कि जो व्यक्ति किसी मंदिर के पूजा पाठ करता है या पूजा पाठ कराता है, जो व्यक्ति काफी अच्छी अच्छी बातें करके लोगों को संस्कार की बातें करता है, वो व्यक्ति इतना बड़ा कातिल हो सकता है। पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया और जिस व्यक्ति ने पिस्टल दिया था उस व्यक्ति की भी खोजबीन तलाश जारी है, पुलिस की तलाश जारी है। इस घटनाक्रम में जितने भी लोग दोषी होंगे, आरोपी होंगे, उसको किसी को बख्शा नहीं जाएगा और जल्द से जल्द उनको जेल के भीतर पहुंचाकर कानून के माध्यम से जो कुछ भी होगा सजा दिलाने का पूरा पुलिस का प्रयास रहेगा। साथ ही उस घटनाक्रम सुनाने का उद्देश्य आपका परेशान करना नहीं, आपका दिल दुखाना नहीं, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। आप जहां भी रहे सुरक्षित रहे और अपना ख्याल रखें, अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। बाकी आप इस घटनाक्रम के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तब तक के लिए।